Hello friends, welcome to सरकारी रिजल्ट अड्डा। दोस्तों, उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा यूपीपीसीएस का एप्लीकेशन फॉर्म जारी कर दिया गया है। तो जो लोग यूपीपीसीएस 2022 का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं वो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। इसके साथ ही आप घर बैठे ऑनलाइन इसकी तैयारी कैसे कर सकते हैं उसके बारे में भी आपको डिटेल में बताया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अप्लाई बटन दिया गया है। मैंने इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ पर जाएँ और इस वेबसाइट पर क्लिक करने के बाद आपको अप्लाई बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही अप्लाई बटन पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं पीसीएस परीक्षा, पीसीएस परीक्षा 2022। यहाँ पर पे स्केल दिया गया है 9300 से 34800। मिनिमम एज यहाँ पर 21 साल है, अपर एज जो है 40 साल है मैक्सिमम। टोटल 250 वैकेंसी है। यहाँ पर आप क्वालिफिकेशन देख सकते हैं। तो व्यू बटन पे क्लिक करें। इसके बाद आपको जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन दिखाई देगी, जहाँ पर लिखा हुआ है किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से ग्रेजुएट होना चाहिए और एप्लीकेशन फीस की जानकारी यहाँ पर दी गई है। तो आप सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो रजिस्ट्रेशन बटन पे क्लिक करें। लेकिन इससे पहले बता दें, अगर आप घर बैठे ऑनलाइन इसकी तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy द्वारा यूपीपीएससी की तैयारी के लिए नए बैच स्टार्ट कर दिए गए हैं और इस समय बम्पर ऑफर दिया जा रहा है। तो आप इसका प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं आपको 20% डिस्काउंट दिया जाएगा अगर आप SRADDA coupon code use करेंगे। तो मैंने लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और कमेंट में पिन कर दिया है। आप पाँच सौ सड़सठ रुपये पर मंथ में अपनी तैयारी कर सकते हैं। लेकिन अगर SRADDA coupon code use करेंगे तो इस पे भी आपको 20% का ऑफ मिलेगा। इसमें आपकी डेली लाइव क्लासेस होंगी Unacademy के टॉप एजुकेटर्स द्वारा और लाइव टेस्ट और क्विज करवाया जाएगा। साथ ही आपका सारा सिलेबस कवर कराया जाएगा और सिलेबस का स्टडी मटेरियल आपको पीडीएफ फॉर्म में प्रोवाइड कराया जाएगा। इसमें सबसे अच्छा यह है कि आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा। आपको केवल एक प्लान लेना है, उसके बाद आप सभी बैच एक्सेस कर सकते हैं, यानी कि पुराने सारे बैच एक्सेस कर पाएंगे। उसके अलावा आपकी सारी लाइव क्लासेस आप एक्सेस कर सकते हैं। तो अगर आप कोई टॉपिक जल्दी खत्म करना चाहते हैं तो पुराने बैच से उसको देख सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर लाइव क्लास में आप डिस्कस कर सकते हैं। तो ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा। आप यहाँ व्यू प्राइसिंग पे क्लिक करें। उसके बाद आप टाइम सेलेक्ट करें, कितने टाइम के लिए प्लान लेना चाहते हैं। आप यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद SRADDA coupon code use करें, SRADDA, और अप्लाई बटन पे क्लिक करें। अभी आप देख सकते हैं ये प्लान आपको अब चार सौ तिरपन रुपये में पड़ेगा। यहाँ पर प्रोसीड टू पे में क्लिक करें। इसके अलावा अगर आप और कोई बीपीएससी या अन्य एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो उसको ऐड कर सकते हैं, अन्यथा प्रोसीड टू पे पे क्लिक करें। अब आप देख सकते हैं SRADDA coupon code use करने पर आपको 20% का डिस्काउंट मिलेगा, यानी कि दो हज़ार सात सौ बीस रुपये का। तो मैंने लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप घर बैठे ऑनलाइन तैयारी कर सकते हैं। आप घर बैठे ऑनलाइन इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स द्वारा अपनी तैयारी कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर ये बताना होगा आपने पहले से रजिस्ट्रेशन किया है, अगर किया है तो येस कर दें। फिर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा और वेरिफिकेशन कोड डालना होगा। प्रोसीड बटन पे क्लिक करके आप प्रोसीड कर दें। अगर शुरू से स्टार्ट करना है तो आप यहाँ पर नो करें। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से एप्लीकेशन फॉर्म खुलकर आ जाएगा। आप यहाँ पर सबसे पहले पीसीएस एग्जामिनेशन 2022 सिलेक्ट करें।
उसके बाद आपको यहाँ पर कैंडिडेट नेम डालना है। फादर एंड हस्बैंड नेम में आप अपने पिता या पति का नाम डालें। उसके बाद आपको अगर आप यूपी के निवासी हैं तो आप येस कर दें, डोमिसाइल यूपी कर दें। अगर नहीं है तो नो पे क्लिक करें। अगर येस करेंगे अगर आप यूपी के निवासी हैं। उसके बाद अगला ऑप्शन है कि आप फ्रीडम फाइटर डिपेंडेंट हैं उत्तर प्रदेश में, तो आप येस कर दें अगर है, नहीं तो नो पे क्लिक करें। एक्स सर्विसमैन है तो येस या नो पे क्लिक करें। अगर आप येस करेंगे तो आपको यहाँ पर सर्विस के बारे में जानकारी देनी होगी, अगर नहीं है तो नो पे क्लिक कर दें। अगर पीएच कैंडिडेट है तो येस कर दें और यहाँ पर आपको डिसेबिलिटी सिलेक्ट करनी होगी। अगर नहीं है तो आप नो पे क्लिक करें, ये बॉक्स जो है अपने आप बंद हो जाएंगे। लेकिन अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर अपनी डिसेबिलिटी सिलेक्ट करें। जैसे कोई भी सिलेक्ट करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर उसके ऑप्शंस आ जाएंगे और यहाँ पर उसको सिलेक्ट करना होगा। लेकिन अगर आप नो कर देंगे तो ये सारे बॉक्स जो हैं बंद हो जाएंगे। अगला ऑप्शन है क्या आप उत्तर प्रदेश के खिलाड़ी हैं, स्किल्ड प्लेयर, अगर हैं तो यस करें और उसकी जानकारी दें, और अगर नहीं है तो आप नो पे क्लिक करें, ये बॉक्स बंद हो जाएगा। इसके बाद अगर आप उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं तो आप यस कर दें, अन्यथा नो पे क्लिक कर दें। अगर आप यस करेंगे तो आपको अपने एम्प्लॉयमेंट की जानकारी देनी है, सर्विस ईयर, सर्विस मंथ और सर्विस डे आपको डालना होगा। अगर नहीं है तो आप नो पे क्लिक कर दें। इसके अलावा अगर आपको कभी भी यूपीपीएससी द्वारा डिबार्ड किया गया है तो आप यस कर दें, अगर अन्यथा नो पे क्लिक करें। कैटेगरी सेलेक्ट करनी है आपको, सामान्य, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, आप अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करें। उसके बाद अगर आप सामान्य सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर ईडब्ल्यूएस का ऑप्शन आएगा, है या नहीं है आपको डालना होगा। और अगर आप अनुसूचित जाति सेलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर तो ईडब्ल्यूएस का ऑप्शन हट जाएगा। इसी तरह इसी तरह अगर आप ओबीसी में सेलेक्ट करते हैं तो आपको केवल कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी, अपना डे, मंथ और ईयर सेलेक्ट करें। उसके बाद आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, महिला एवं पुरुष। उसको सेलेक्ट करने के बाद अगर शादीशुदा है तो यस कर दें, अन्यथा नो पे क्लिक करें। अपना मोबाइल नंबर डालें, अपनी ईमेल डालें। इसके अलावा हाई स्कूल के बारे में आपको जानकारी देनी, किस बोर्ड से पास किया है, किस साल में पास किया है और रोल नंबर डालना है। उसके बाद आपको इंटरमीडिएट की जानकारी देनी है, किस बोर्ड से, किस ईयर में और फिर रोल नंबर। इसके बाद आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन डालनी है जो कि मैंडेटरी है। और उसके बाद आप वैलिडेट एंड प्रीव्यू पे क्लिक करें। कैप्चा फिल करके आपको वैलिडेट एंड प्रीव्यू पे क्लिक करना होगा और आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। उसके बाद आपको जो है एप्लीकेशन फ़ीस जमा करनी है एक सौ पच्चीस रुपये अगर आप अनरिजर्व या फिर ओबीसी कैटेगरी में है। अलग अलग कैटेगरी के अलग अलग एप्लीकेशन फ़ीस है। आप एप्लीकेशन फ़ीस जमा करें और एप्लीकेशन फ़ीस जमा करने के बाद आपको डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा। तो आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद आपको जो है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा और उसके बाद आप ट्रांजेक्शन आईडी डालेंगे। हालांकि मेरी ट्रांजेक्शन आईडी अभी नहीं जनरेट हुई है तो मैंने ये पीडीएफ से आपको बता दिया है। आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं कि फॉर्म को कैसे फिल करना है, उसका पूरा डिटेल पीडीएफ दिया गया है। तो आप यहाँ सबमिट करेंगे, उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से खुल कर आएगा। आप यहाँ पर अपना फोटो सेलेक्ट करें। फोटो सेलेक्ट करने के बाद आपको जो है ये वेरिफिकेशन नंबर डालना है और अपलोड कर देना है। फोटो और सिग्नेचर, सिग्नेचर जो है आपका फोटो के नीचे होना चाहिए, कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं। उसके बाद फाइनल सबमिशन फॉर एप्लीकेशन पे क्लिक करना है और इस बॉक्स को टिक करें। उसके बाद आपके सामने ये एप्लीकेशन फॉर्म आएगा। यहाँ पर आपको अपनी सारी डिटेल्स डालनी है, सब्जेक्ट डालने हैं। तो कौन सी पोस्ट के लिए कौन से एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगी, इसके लिए आप यहाँ नोटिफिकेशन पे आएँ और आप देख सकते हैं sub registrar assistant prosecuting officer transport के लिए आपको लॉ ग्रेजुएट होना चाहिए। डिस्ट्रिक्ट बेसिक शिक्षा अधिकारी, एसोसिएट डीआईओएस या फिर अदर इक्विवेलेंट एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट के लिए या फिर अदर इक्विवेलेंट एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट यानी कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए आपको पोस्ट ग्रेजुएट पास होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से। इसके अलावा district audit officer revenue audit के लिए कॉमर्स ग्रेजुएट होना चाहिए और assistant controller legal measurement grade one, assistant controller legal measurement grade two के लिए आपको जो है ग्रेजुएट होना चाहिए साइंस में फिजिक्स के साथ या फिर मैकेनिकल इंजीनियर हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सीनियर लेक्चरर डाइट के लिए आपको जो है पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री पास होना चाहिए, उसके अलावा बीएड पास होना चाहिए। और केमिस्ट की बात करें तो इसके लिए एमएससी होना चाहिए ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में और कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए केमिकल एनालिसिस में, chemical analysis of edible product like honey, oil, spices, इन सब में। वहीं पर officer on special duty computer की बात करें तो इसके लिए कंप्यूटर इंजीनियरिंग में ग्रेजुएट होना चाहिए या फिर आप फर्स्ट क्लास पोस्ट ग्रेजुएट हैं मैथ में और एक साल का आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है कंप्यूटर साइंस में तो आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ ही आपके पास एक साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। लेकिन अगर आप केवल इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हैं कंप्यूटर में तो भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो इन पोस्ट के लिए आपको स्पेशल एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए, बाकी सभी के लिए आपको केवल बैचलर डिग्री पास होना चाहिए। और एज की बात करें तो आपकी एज जो है इक्कीस से चालीस साल के बीच में होनी चाहिए। तो आप इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। मैंने लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और कमेंट में पिन कर दिया है। और ये वीडियो देखने के लिए तथा मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।